MG Motors ने भारत में अपनी बहु प्रतिश्चत कार MG ZS EV लॉंच कर दी है आज गुरुगराम के सेक्टर 31 में MG Motors इंडिया के शोरूम पर नई एलेक्ट्रिक कार का उठाटन किया गया जिसमें गुरुगराम के वार्ट नमबर 20 के निगम पार्शत कापिल दुआ ने मुक्य अथिती के रोप में शिर्कत कर MG की नई एलेक्ट्रिक कार ZS EV से परदा हटाया और चमचमाती हुए MG की ZS EV को प्रकाशित किया कमपनी ने इसे 21.99 लाक रुपे की शुरुवाती कीमत के साथ लॉंच किया है इस कार के एक्स्क्लूजव वैरियंट को 25.88 लाक रुपे की कीमत के साथ बजार में उतारा गया है ZS EV के साथ MG अपने ग्राकों को पांचवे चार्जिंग एको सिस्टम का विस्तार कराता है जिसमें रेजिडेंट और ओफिस में मुफ्त AC फास चार्जर, पोर्टिबल इनकार चार्जिंग केबल, डीलर्शिप और DC सुपर फास चार्जिंग स्टेशन 24x7 on the go चार्जिंग की सुविधा उपलब्ध है और सेटलाइट शेहरों और पारिटन केंदरों में चार्जिंग स्टेशन पर फोकस है सबसे बड़ी खासियत इस कार की यह है कि कमपनी ने कहा है कि एक बार चार्ज होने पर यह गाड़ी साड़े 400 किलोमीटर तक चल सकेगी इस कार को कमपनी ने 5 कलर ओपरेशन में उतारा है इसे आप आर्टिक वाइट, ब्लैक पर्ल, बैटरी सी ब्लू, मॉनुमेंट सिल्वर और डाइनमिक रेड कलर ओप्शन में खरीच सकेंगे इन सभी कलर्ज में कार का लुक बहुत आकर शक लग रहा है एमजी की ये कार बाकी मॉडल्स की तरह ही कनेक्टेट कार है जो आई स्मार्ट टेकनोलिजी के साथ आती है इस कार में 75 से जादा कनेक्टेट फीचर्स हैं जो आपके ओवरॉल ड्राइविंग एक्सपिरियंस को और बहतर बनाते हैं गुरुगराम से वी नियूज